हेलो स्टूडेंट, ये है surface area and volume 9th class NCERT, ठीक है ना। तो 13.3 का पहला क्वेश्चन कहलाता है कि diameter of a base of a cone is 10.5 centimetre and its slant height is 10 centimetre, find its curve surface area. मतलब एक कोन है, उसका डायमीटर कितना दे रखा है 10.5 सेंटीमीटर और ये स्लैंट हाइट कितनी दे रखी है 10 सेंटीमीटर। तो अगर डायमीटर 10.5 सेंटीमीटर तो रेडियस कितनी होगी, इस डायमीटर का आधा यानी 10.5 बाई 2 सेंटीमीटर। स्लैंट हाइट कितनी दे रखी है 10 सेंटीमीटर। तो बेटा कर्व surface area का फार्मूला क्या होता है, पाई आर एल। तुम्हारे पास पाई की वैल्यू तुम्हें पता है 22/7 होती है, आर की वैल्यू हमने यहाँ पे निकाली है 10.5 बाई 2, वो रख दिया, और एल की वैल्यू यहाँ पे 10 रख दिया। इन सबको सॉल्व कर लो, काट पीट दो, तो लास्ट में आंसर कितना बचेगा 165 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। और मैंने कई बार बताया तुम्हें कि बेटा हमारा काम है तुम्हें यहाँ तक सिखाना है, इस लाइन तक, ठीक। बाद में जो कैलकुलेशन है ये तुम्हें खुद ही करनी पड़ती है, जैसे हमने काटा पीटा है, ठीक, पर वो तुम्हें समझ में नहीं आएगा ऐसा, ठीक। और अगर हम वीडियो बनाते समय अगर हम कटिंग पिटिंग साथ में करते चलें तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, और जिस एरिया में हम रहते हैं वहाँ नेट की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, तो हम कोशिश करते हैं कि छोटे से छोटे वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें डाल दी जाएँ, ठीक है। वरना फिर उस वीडियो को अपलोड करने में बड़ी दिक्कत आती है, वो अपलोड नहीं हो पाता, दो दो तीन तीन दिन लग जाते हैं अपलोड होने में, ठीक है बेटा। इसलिए हम पहले ही सोल्यूशन निकाल लेते हैं, लेकिन तुम्हें मेन चीज़ यहाँ तक सीखनी है, उसके बाद में ये कैलकुलेशन तुम्हें अपने आप करनी है, ठीक। अब सेकंड क्वेश्चन देखो बेटा, कह रहे हैं find the total surface area of a cone. एक कोन दिया है जिसका टोटल surface area निकालना है, और इस कोन का डायमीटर कितना दे रखा है 24 मीटर दे रखा है, स्लैंट हाइट कितनी दे रखी है 21 मीटर दे रखी है। तो डायमीटर अगर 24 मीटर है तो रेडियस कितनी हो जाएगी, इसकी आधी, 24 का हाफ क्या होगा 12 मीटर। स्लैंट हाइट कितनी है 21 मीटर। तो total surface area of a cone कितना हो जाएगा, पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर, ये फार्मूला होता है। फिर मैंने बताया कि हमारा काम कहाँ तक है, यहाँ तक तुम्हें बताना। इसके बाद में सारी वैल्यू दे रखी हैं, तुम 9th class के बच्चे हो, सारी वैल्यू अपने आप पुट करो, सॉल्व करो। पाई की value twenty two upon seven, R की वैल्यू ट्वेल्व, एल की वैल्यू ट्वेंटी वन, आर की value twelve, twenty one on twelve, इसको ऐड करेंगे थर्टी थ्री आएगा। अब ऊपर ऊपर इन सब की मल्टीप्लाई कर लो और सेवन से डिवाइड कर दो तो ये आंसर आएगा one two four four point five seven metre square, ठीक है। ये हो गया total surface area of a cone.
ठीक, और ये फार्मूला भी याद रखना, total surface area of a cone क्या होता है, पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर, ठीक है, ठीक है बेटा। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है कि curve surface area of a cone is 308 centimetre square and its slant height is 14 centimetre, find the radius of the base. पहली बात तो रेडियस निकालो, फिर total surface area of the cone निकालो। अब इस क्वेश्चन में हमने एक फिगर बनाया है, यहाँ पे देखो क्या है, रेडियस नहीं दे रखी, ठीक, एल दे रखा है, एल है 14 सेंटीमीटर स्क्वायर और कर्व surface area दे रखा है, क्या दे रखा है, कर्व surface area कितना दे रखा है, 308 सेंटीमीटर स्क्वायर। तुम्हें पता है कि curve surface area of a cone क्या होता है, पाई आर एल, तो सी एस ए की जगह पे हमने रख दिया पाई आर एल, पाई की वैल्यू रख दी, आर की वैल्यू हमें निकालनी है, एल की वैल्यू 14, काट दो इसको, सेवन सी ए टू जा कटेगा, ठीक, फिर टू से इधर हमने काट दिया, फिर 11 से भी काट दिया, तो आर की वैल्यू आ जाएगी 7 सेंटीमीटर, ठीक। अब जब आर की वैल्यू आ जाए, ठीक है ना बेटा, तो total surface area of the cone formula क्या होता है, total surface area of the cone का कि pi R L plus R, ठीक, वैल्यू सारी रख दो, पुट कर दो, ठीक, सॉल्व कर दो, आंसर आ जाएगा 462 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है बेटा। ऐसे इस क्वेश्चन को तुम्हें कर लेना है। कैलकुलेशन बेटा अपने आप की जाती है। हाँ, इन केस अगर मान लीजिए तुमसे कोई कैलकुलेशन नहीं होती है, तुमने कई बार ट्राई मारा पर तुमसे कैलकुलेशन में आंसर नहीं निकल रहा, तो तुम हमसे कह सकते हो कि सर हमसे ये आंसर नहीं आ रहा, आप प्लीज़ करके दिखाइए, ठीक है ना। तब हम उस सिचुएशन में हम उस कैलकुलेशन को तुम्हें सॉल्व करके दिखाएंगे, ठीक है ना। फोर्थ क्वेश्चन देखो क्या है, एक कोनिकल टेंट है, कितना मीटर ऊंचा हो, 10 मीटर ऊंचा, ठीक है ना, 10 मीटर हाई, मतलब ये हाइट दे रखी है इसकी, and the radius of its base is 24 metre. Radius यहाँ से यहाँ तक होती आर इक्वल टू कितना दे रखा है, 24 metre. Find the slant height of the tent, पहली बात स्लैंट हाइट निकालनी यानी एल निकालना है। दूसरी बात ये कह रहे हैं कि cost of the canvas required to make the tent if the cost of 1 metre square canvas is 70 rupees. मतलब अगर, अगर तुम्हें ऐसा टेंट बनाना हो तो कितने मीटर जो है कैनवास लगेगा। कैनवास मतलब वो कपड़ा जिससे हम टेंट बनाते हैं, मोटा कपड़ा आता है टेंट बनाने वाला, ठीक है ना, काफ़ी मजबूत कपड़ा होता है। ज़्यादातर तुम्हें मेलों में या आर्मी कैंप में इस टाइप के कपड़े दिखेंगे, ठीक है ना। हम लोग तो टेंट बनाते नहीं नॉर्मली, ठीक, या पिक्चरों में जो बंजारे लोग होते हैं वो टेंट बनाते हैं इस टाइप का, ठीक है ना।
तो सबसे पहले एल निकालना है। हमें आर दे रखा है, एच दे रखा है। एल का फार्मूला होता है, स्लैंट हाइट का फार्मूला होता है कि under root R square plus H square. R की वैल्यू ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, एच की वैल्यू टेन का स्क्वायर, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर आ जाएगा five seventy six plus hundred, ठीक। इनको ऐड करो कितना आ जाएगा सिक्स सेवेंटी सिक्स। एल की वैल्यू कितनी आ जाएगी ट्वेंटी सिक्स मीटर। एल की वैल्यू कितनी आ जाएगी ट्वेंटी सिक्स मीटर बाई सिक्स सेवेंटी सिक्स किसका स्क्वायर होता है ट्वेंटी सिक्स का, ठीक है ना। और अगर तुम्हें स्क्वायर नहीं याद है तो तुम्हें एट्थ क्लास में स्क्वायर रूट निकालना सीखा होगा, उससे भी निकाल लेना, ठीक। अब तुम देखो कास्ट ऑफ कैनवास क्या होता है। बेटा हमें कैनवास कितना चाहिए, कितना चाहिए कैन, मतलब अगर तुम्हें टेंट ये बनाना हो तो तुम्हें कितना कैनवास चाहिए, उतना ही कैनवास चाहिए जितना इसका क्या है कर्व surface area होता है। और जब कर्व surface area निकल जाए तो उसमें क्या करना, सेवेंटी से मल्टीप्लाई कर देना, क्योंकि एक मीटर कैनवास की कीमत होती है सेवेंटी रुपीज़। तो जितना हमारा हमें जितना हमें कर्व surface area इसका आएगा, ठीक है ना, जितने मीटर स्क्वायर आएगा उसमें हम सेवेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हमने डायरेक्ट लिखा है cost of canvas equal to pi R L, ये हो गया क्या, ये हो गया कर्व surface area, उसमें सेवेंटी से मल्टीप्लाई कर दी। अब इसको सॉल्व कर दो बेटा, ठीक। पाई की value twenty two upon seven, R की वैल्यू ट्वेंटी फोर, एल की वैल्यू हमने अभी निकाली ट्वेंटी सिक्स और ये सेवेंटी, सेवन से कट कर दिया टेन टाइम, तो ऊपर बचा twenty two, twenty four, twenty six into ten, सबकी मल्टीप्लाई करोगे तो ये आंसर आएगा, ठीक। इतना रुपया हमें लगेगा कैनवास बनाने में, ठीक है। बात समझ में आई। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन फाइव क्या कहता है, what length of a tarpaulin, ठीक, एक टारपलिन है उसकी लेंथ कितनी होगी अगर उसकी ब्रेथ तुम्हें दे रखी है three metre wide, will be required to make a conical tent of height eight metre and base radius six metre. Assume that the extra length of a material that will be required for a stitching margins and wastage in cutting, ठीक, is approximately twenty centimetre. Use pi की वैल्यू यहाँ पे थ्री पॉइंट वन फोर यूज करो, ठीक। अब इस क्वेश्चन को समझ लो बेटा, हमें एक टेंट बनाना है। टेंट के लिए जो एक कपड़ा आता है, ठीक है ना, तो टेंट के लिए कई तरह के कपड़े आते हैं, उसी में से एक टारपलिन है, ठीक, वो आता है। टारपलिन की जो आ, जब दुकान पे ख़रीदने जाओगे तो उसकी ब्रेथ हमें दिखाई देती है, लेंथ तो बहुत ज़्यादा होती है, ठीक, लेकिन तुम्हें जितना टेंट चाहिए, जितना तुम्हें टेंट बनाना है उतनी ही लेंथ लोगे ना। तो जैसे होते हैं ना, हम लोग दुकान पे कपड़े कटवाने जाते हैं तो तुमने देखा होगा कपड़े का पूरा थान होता है, ठीक, उसकी चौड़ाई एक मीटर होती है, हमें जितना लेना होता है, जैसे कि हम पैंट बनवा रहे हैं तो one point two five metre ले लेते हैं, ठीक है ना। उसी तरह टारपलिन बनाने के लिए पहले ये देखो कि हमें कितना कपड़ा चाहिए टोटल, ये देखो। तो जो टेंट बनाना है उसकी रेडियस होनी चाहिए सिक्स मीटर, हाइट है उसकी एट मीटर। और यहाँ पे हमने अब देखो हमने लिखा कैसे है, ब्रेथ बी, कैपिटल बी से हमने इसको ब्रेथ लिख लिया। ब्रेथ कितनी है, तीन मीटर ऑफ टारपलिन, ठीक। एच दे रखा है एट मीटर, आर दे रखा है सिक्स मीटर। अब तुम्हें पता है कि कोई भी टेंट बनाना हो तो हमें कितना कपड़ा चाहिए, कितना टारपलिन चाहिए, वो चाहिए होता है उसके कर्व surface area के बराबर। तो कर्व surface area जब हम कोन का निकालेंगे तो उसका फार्मूला होता है पाई आर एल, तो इसमें एल तो दिया ही नहीं है, तो एल निकालो सबसे पहले। तो एल निकालने के लिए हम क्या करेंगे, एल इक्वल टू होता है R square plus H square. R की वैल्यू सिक्स, एच की वैल्यू एट, सॉल्व करोगे तो एल की वैल्यू आ जाएगी टेन सेंटीमीटर। नहीं, मीटर में चल रहा है ना, तो हमने मीटर में लिखा है टेन मीटर, यानी कि slant height of a tarpaulin is ten metre. अब क्या करो, curve surface area of a tent निकालो, ठीक है ना, curve surface area of a tent, तो वो क्या होगा, पाई आर एल, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक, आर की वैल्यू सिक्स, एल की वैल्यू टेन, ठीक है ना। ये हो गया curve surface area of a tent. मतलब curve surface area of a tent मतलब ये हम क्या निकाल रहे हैं, एरिया ही तो निकाल रहे हैं, तो इसको तुम ऐसे भी लिख सकते हो area of a required tarpaulin. भाई curve surface area of a tent, इसका मतलब एरिया ऑफ रिक्वायर्ड टारपलिन। अब तुम्हें पता है कि किसी चीज़ का एरिया अगर तुम्हें निकालना होता है तो उसका फार्मूला होता है L into B, length into breadth, ठीक। ब्रेथ कितनी दे रखी है टारपलिन की, थ्री मीटर, ठीक है ना। ब्रेथ कितनी दे रखी है, थ्री मीटर, तो इधर से थ्री वन जा थ्री और थ्री टू जा सिक्स काट दिया, तो इधर केवल लेंथ बचेगी, तो इधर वैल्यू बचेगी three point one four into two, two और टेन की मल्टीप्लाई कर दी ट्वेंटी, इसकी मल्टीप्लाई करो तो आ जाएगा sixty two point eight zero metre, ठीक। लेकिन अभी यहाँ पर हमें रिक्वायर्ड लेंथ नहीं पता है, मतलब ये लेंथ आई तो है लेकिन जो लेंथ हमें चाहिए वो लेंथ नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन में एक चीज़ और छुपी हुई है। क्वेश्चन में कहा है कि बेटा जैसे कि मान लो यहाँ पे टारपलिन लोगे और इसको इसके चारों तरफ लपेटोगे और बाद में कहीं सिलाई भी तो करनी पड़ेगी, तो सिलाई करने में ट्वेंटी सेंटीमीटर लेंथ बेकार चली जाती है, ठीक है ना, कटिंग पिटिंग में और सिलाई में बीस सेंटीमीटर ट्वेंटी सेंटीमीटर फालतू चली जाती है, जो कि इसमें नहीं निकली है। तो अगर तुम्हें पूछा जाए कि भाई उस टारपलिन की एक्चुअली लेंथ कितनी है, तो उसमें क्या करना पड़ेगा, इस लेंथ में 62.8 में 20 सेंटीमीटर तुम्हें और ऐड करना पड़ेगा। और ध्यान दो, ये चीज़ तो है मीटर में और ये चीज़ है 20 सेंटीमीटर है सेंटीमीटर में, 20 जो है ये किसमें है सेंटीमीटर, तो इसको भी मीटर में चेंज करो तो ये आ जाएगा 0.2। और 62.8 प्लस 0.2 को जब हम ऐड करेंगे तो आ जाएगा 63 मीटर। यानी कि अब ये जो लेंथ आई है रिक्वायर्ड लेंथ टारपलिन की एग्जैक्ट वो कितनी होगी, 63 मीटर होगी, ठीक है बेटा।
अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है? The slant height and base diameter of a conical tomb are 25 metre and 14 metre respectively. Find the cost of white washing its curve surface area at the rate of 210 rupees per 100 metre square. मतलब एक टॉम्ब बना है। टॉम्ब मतलब एक गुंबद टाइप का समझ लो, जो इस टाइप का है, ठीक। वैसे कहोगे कि सर गुंबद तो गोल होता है, लेकिन कहीं कहीं पे बेटा तुम्हें इस टाइप में मिले, मिलेगा गुंबद, कोन टाइप में, ठीक है ना। उसकी स्लैंट हाइट दे रखी है 25 मीटर, डायमीटर नीचे का जो बेस है उसका दे रखा है 14 मीटर, यानी रेडियस कितनी हो जाएगी, R is equal to seven metre. अब हमें इस पर पेंट करानी है, ठीक। तो जो पेंटर है वो ये कह रहा है कि अगर हम 100 मीटर स्क्वायर पेंट करेंगे तो लेंगे दो सौ दस रुपये, ठीक है ना। Cost of white washing of 100 metre square equal to two hundred ten rupees. तो अगर हमें एक मीटर पेंट कराना हो तो क्या होगा, ये 100 इसके अपॉन में चला जाएगा, यानी कि twenty one, two hundred ten upon hundred rupees per metre square. ये आ गई रियल कॉस्ट, ठीक, रेट आ गया, रियल रेट निकाल लिया हमने इस तरीके से, ठीक। अब यहाँ पे नीचे देखो क्या है, तुम्हें जितने हिस्से में इसकी पुताई करानी है वो बाहर बाहर करानी है, ठीक। तो जो पेंट कराओगे ये बाहर बाहर, ये एरिया क्या होता है, कर्व surface area, ठीक। तो कर्व surface area का फार्मूला क्या होता है, पाई आर एल। पाई की वैल्यू रख दी, आर की वैल्यू रख दी, एल की वैल्यू रख दी, सॉल्व कर दिया तो आ गया fifty five, five hundred fifty metre square. मतलब हमें इतना एरिया जो है पेंट कराना है। और तुम्हें पता है एक मीटर स्क्वायर का इतना रुपया पड़ता है, तो इतने मीटर स्क्वायर का कितना रुपया पड़ेगा, इसकी इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। Cost of white washing of a tomb equal to five hundred fifty into two hundred ten upon hundred, ठीक। अब यहाँ से दो जीरो से ये वन जीरो वन जीरो काट दिया तो नीचे बचा fifty five into twenty one, इसकी मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आ जाएगा अलेवन हंड्रेड फिफ्टी फाइव, ठीक है ना, ये आंसर आ जाएगा हमारा। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं बेटा। एक जोकर की कैप देख लो, ठीक। जोकर की कैप इस टाइप की होती है, मैं क्वेश्चन की मीनिंग बता रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर सेवन तुम लोग पढ़ लेना। तो को एक जोकर है, जोकर की कैप बनानी है, R equal to seven centimetre, उसकी रेडियस होनी चाहिए, उसकी हाइट कितनी होनी चाहिए, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक। और ऐसी ऐसी हमें दस कैप बनानी है, तो हमें ये बताइए कि जिस कागज़ की ये कैप बनेगी वो हमें कितनी चाहिए, मतलब कितना कागज़ हमें चाहिए, कितनी सीट हमें चाहिए कि ऐसी ऐसी दस कैप बन जाए।
तो तुम्हें ध्यान होगा कि बेटा ये जो कैप बनाओगे, ठीक, तो इस कैप में क्या लगेगा, एक कैप बनाने के लिए जो एरिया यूज होगा वो होगा कर्व surface area, और curve surface area of a cone क्या होता है, पाई आर एल। एल इसमें दिया नहीं है, तो सबसे पहले एल निकालो। एल निकाल रहे हैं, सबसे पहले क्वेश्चन भी देख लो बेटा, हो सकता है किसी के पास बुक ना हो, तो ये क्वेश्चन ऐसे लिखा हुआ है, a joker cap is in the form of a right circular cone of base 7 centimetre and height 24 centimetre, find the area of the sheet required to make 10 such cap. तो यहाँ पे सबसे पहले एल निकाल लो। एल का फार्मूला होता है R square plus H square, तो एल निकालें तो आर की वैल्यू सेवन, एच, एच की वैल्यू ट्वेंटी फोर, तो इसको निकालोगे तो आ जाएगा एल की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ठीक, L equal to twenty five centimetre. अब बेटा total curve surface area for one cap, एक कैप अगर बनानी है तो तुम्हें कितना कर्व surface area चाहिए, मतलब कितनी सीट चाहिए, पाई आर एल के बराबर। तो total curve surface area of ten cap, अगर हमें टेन कैप बनानी हो तो क्या होगा, इसी में टेन की मल्टीप्लाई कर दो, ठीक। अब यहाँ पे इसमें वैल्यू पुट कर दो, टेन तो टेन ही रहेगा, पाई की value twenty two upon seven हो जाएगी, आर की वैल्यू सेवन दे रखी, एल हमने ट्वेंटी फाइव निकाला, सबको सॉल्व किया तो आ गया five thousand five hundred centimetre square. मतलब इतना एरिया हमें चाहिए कागज़ का, ठीक। तो हमने नीचे लाइन में लिखा है area of the sheet required to make ten such cap equal to five thousand five hundred centimetre square. मतलब अगर ऐसी हमें दस कैप बनानी है तो हमें इतनी सीट चाहिए जिसका एरिया कितना होना चाहिए, five thousand five hundred centimetre square, ठीक। अब बेटा एट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर एट, ठीक। ये क्वेश्चन बहुत बड़ा है, ठीक, इसको पढ़ने में हम समय बर्बाद नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट तुम्हें समझा रहे हैं। तुमने रोड पे देखा होगा कि पुलिस क्या करती है, ऐसे ऐसे कोन टाइप के रख देती है अगर हमें सड़क ब्लॉक करनी है तो। मान लीजिए कहीं रूट डाइवर्जन करना है, हुँ? सड़क पे कहीं काम चल रहा है तो उधर से पब्लिक को रोकना होता है, तो हमारे पास ये इस टाइप के कोन टाइप के होंगे। तुम ये बरेली या लखनऊ जैसे बड़े शहरों में ये कोन देख सकते हो, ठीक है ना, छोटे शहरों में हो सकता है तुम्हें ना दिखाई दे। तो ऐसे कोन हैं रखे हुए एक सड़क पे, कितने रखे हैं टोटल, पचास। तो हमने ऐसे ही एक कोन बनाया और डॉट डॉट करके टोटल लिख दिया, टोटल फिफ्टी कोन रखे हैं। अब इस कोन को क्या करना है, कोन बाहर रखे रहते हैं तो बेटा वो गंदे हो जाते हैं, ठीक है ना, पुराने हो जाते हैं तो दूर से नज़र नहीं आते। तो उसमें क्या करते हैं हम लोग समय समय पे पेंट कर देते हैं, रेड पेंट कर देते हैं, ठीक है ना, या कोई दूसरा कलर पेंट कर दें, अच्छा ज़्यादातर रेड ही पेंट करते हैं, तो वो फिर से नए जैसे दिखने लगते हैं, तो दूर से आदमी आ रहा होता है तो उसको दिख जाता है।
तो यहाँ पे क्या है, इन 50 कोन्स की पेंट करनी, ठीक। अब एक कोन को देखो, एक कोन जो दिया हुआ है उसका जो डायमीटर दिया हुआ वो 40 सेंटीमीटर दिया है, यानी कि रेडियस कितनी हो जाएगी 20 सेंटीमीटर। अगर इसको मीटर में चेंज करोगे आ जाएगा आ जाएगा 0.2 मीटर, ठीक। हाइट इसकी कितनी है 1 मीटर। तो सबसे पहले तुम एल निकाल लो। एल निकालोगे तो एल क्या हो, क्योंकि भाई इसको जब हम पेंट करेंगे ना, तो एक कोन को जब हम पेंट करेंगे तो हमें कितना पेंट करना पड़ेगा, जितना उस कोन का कर्व surface area है। तो कर्व surface area का फार्मूला होता है पाई आर एल। तो यहाँ पे आर दिया है, एच दिया है, एल नहीं दिया, इसलिए हम लोग सबसे पहले एल निकाल लेंगे। एल निकालोगे तो एल कितना हो जाएगा, R square plus H square. R की वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट टू स्क्वायर और एच की वैल्यू तो वन, तो वन का स्क्वायर, तो ज़ीरो पॉइंट टू का स्क्वायर आएगा zero point zero four plus one, तो इसको ऐड करोगे तो आ जाएगा वन पॉइंट ज़ीरो फोर। और क्वेश्चन में ही दिया हुआ है कि जहाँ पे zero under root one point zero four लिखा हो, ये देखो क्वेश्चन में ही दिखा है, दिया हुआ है कि रूट वन पॉइंट ज़ीरो फोर की वैल्यू होती है वन पॉइंट ज़ीरो टू और पाई की वैल्यू यहाँ पे three point one four use करना है। तो हमने रूट निकालने की ज़रूरत नहीं, उन्होंने क्वेश्चन में खुद ही दिया हुआ है। तो curve surface area of fifty cones, एक कोन का पाई आर एल होता है तो फिफ्टी का क्या होगा, fifty into pi R L metre square, ठीक। उसके बाद में क्या है, हमें इसकी पेंट भी करानी है, ठीक। तो क्वेश्चन में दिया है कि एक मीटर स्क्वायर पेंट करने पर हमें ट्वेल्व रुपीज़ खर्च करने पड़ते हैं, ठीक। तो हमें तो कराने हैं टोटल पचास, तो क्या करेंगे, इसी में हम ट्वेल्व की मल्टीप्लाई कर देंगे। अब जब हम इसमें ट्वेल्व की मल्टीप्लाई कर देंगे तो डायरेक्ट आ जाएगा कास्ट ऑफ पेंटिंग। तो ट्वेल्व की वैल्यू ट्वेल्व रहेगी, फिफ्टी हो जाएगा, पाई की value three point one four, R की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट टू और एल की वैल्यू कितनी है वन पॉइंट ज़ीरो टू। ये अच्छी खासी कैलकुलेशन है, इसे तुम अपने हिसाब से साइड में रफ कॉपी पे सॉल्व करना और देखना कि तुम्हारा आंसर इतना आ रहा है कि नहीं आ रहा। इतना आना चाहिए अप्रॉक्स में कि मतलब three hundred eighty four point three four something, ठीक है ना, अप्रॉक्स में वैल्यू आनी चाहिए। तो इतना हो जाएगा तुम्हारा ये, ठीक है ना बेटा, इतना थर्टीन पॉइंट थ्री है, ठीक है बेटा। ये तुम्हें सॉल्व करना पड़ेगा पूरा का पूरा। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर एट और ये थर्टीन पॉइंट थ्री फिनिश होती है।